अहाँ लड्डू खाना मुझे बहुत अच्छा लगता है नहा कर मैं चारो लड्डू खाऊंगा क्या मुझे नहीं दो के? नहीं ठीक है बंबी एक ले लो वाँ लड्डू साधिस्टे टीन बटके मेरे लिए अब भी काफी है चप्टू मुझे मिठाए क्यों चुपा रहे हो? मा तुम? बेटा जब तू छोटा था तब मैं तुझे दूट पिलाती थी क्या तू मुझे एक लड्डू नहीं दे सकता? लो मा साब वाश मुझे पता था मेरा जब्डू कभी इनकार नहीं करेगा बेटे की शादी के बाद आज मिठाए खाने को मिली है अब दो रह गए मेरे लिए अब भी काफी है बेटा जब्डू मैंने तुझे लिखाया पढ़ाया या पिता को एक लड्डू नहीं खिलाएगा वाँ लड्डू नरम और देसी घी का है अब एक रह गया है पिंकी इधर आ रही है वाँ मेरा बचा हुआ एक लड्डू खा जाएगी मैं इसे मेट पर रखता हूँ और और लड्की को दर्वादे से टरका देता हूँ देखो पिंकी इस वक्त मैं जरूरी काम में वस्त हूँ तुम यहां से चली जाओ तो बेहतर है अंकल मैं सिर्फ यह पहने आई थी कि अपनी सारी खिट्टिया पंदर को मोहले में पिल ली आई है जो मिठाई खाने की शोकीन है मेरा लाट क्यों कॉंस्टेबल दंडादीन उदास क्यों हो पिंकील है कुल जन्म पड़ा हो मेरे सेंचुरी ने बन रही क्या पुलिस की नौकरी छोड़कर किकेट केलर शुड़ कर दिया है नहीं मैं 99 चोर पकड़ चुका हूँ एक और हाथ लग जाया तो पूरी सेंचुरी हो जाएगी च्या उससे कुछ पाइदा होगा बहुत मेरी तरक्की होगी और मैं सीनिय कॉस्टेबल बन जाओंगा तथा 200 रुपए महीना मेरी तनका बढ़ जाएगी एक चोर को मैंने देखा है कहा जल्दी बताओ पहले मुझे आइसक्रीम खिला फिर बताओंगी वह किन बात के क्यों तुमारी तरक्की होगी तनका बढ़ेगी क्या कुछ पैसे आइसक्रीम कर खट नहीं कर सकते अच्छा आओ अरे भाई एक आइसक्रीम देना आओ मेरे साथ भी कितने दूर है चोर तोरी दूर उस मकान के पास तैवा वा बच्चो के खेल का चोर ठोलो तुम इसकूल जा रहे हो तो ममेशा पढ़ने लिखने से कत्रा के रहे आज मैंने सोचा माबापको खुश किया जाए इसलिए मैं बस्ता लेकर स्कूल को चल पड़ा वरना मैं 365 दिनों में एक बार भी स्कूल नहीं गया मुझे स्कूल की बजाए वीडियो गेम और ठीवी देखना ज्यादा पसंद है पर तो आज तुमें गणित के परश्णाल करते वक्त बड़ी परिशानी होगी किताब किसने क्रोल नी है आज इतवार है स्कूल की छुट्टी का दिन अच्छा चलता हूँ मुझे देर हो रही है घर वापस लोटकर मुझे कार्टून फिल्म देखना है मैडम आप इतवार को आप क्लास्रूम में क्या कर रही है पढ़ाई में कमजोर स्टूडेंट्स के लिए अज स्पेशल क्लास रही रही हो जोलू तुम भी किताब खोलो तादर जी क्या धून रहे है जुराबे नहीं मिल रही वह तो आपने पहन बख्या है मगर दो अलग अलग किसम की अगर दूसरा जोड़ा मिल जाए तो मैं जुराबो का मैच करके पहन सकता हूँ मैं जुराबे ढूनने में मदद करूँ मैंने कमरे का कोना कोना छान मारा मगर वे नहीं मिली कोई और तरकीप सोची जाए क्या एक मिनट ठेरो मैं अभी आई ये कमबुट पहल लो पता नहीं चलेगा कि उनके अंदर आपने दो अलग अलग जुराबे पहन रखी है तरकीप कम्योब रही अब आप चल कर देखो अब मैं कैसे देख सकूँगा इसका भी उपाए है एनक में जिस तरफ सीशा ठोटा है वस तरफ के आँप पर पट्टी बान देती हूँ अब आपकी एक आँप और एक ही शीशे का चुश्मा हिसाब बराबर पिंकी देखो तुमारे सिर पर कितनी खुब चुब चुरत तितली बैठी है मैं इसे पकटती हूँ हाँ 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 वह उड़ गई पुदर गई वह पकड़ो तितली फूल पर बैठ गई है मैं उसे पकटने जाती हूँ पुदर मत जाना वहाँ कुट्टा बैठा है तितली को खबर नहीं है कि कुट्टा उसे खाने आ रहा है मैं तितली को बचाने जा रही हूँ उधर मत जाना कुत्ता तुम्हें काट लेगा या पत्थर काम आएगा तितली उड़ गई वो बच गई उसे पकड़ो इस बार वा तलाब के फूल पर बैठी है मैं वहाँ जाकर उसे पकड़ लेती हूँ यादा गहरे पानी में न जाना एक छण बाद वो मेरे हाँद में होगी आओ वो फिर निकल गई वो जा रही है भागते हुए मेरी सास फूल गई चम्पू घर आ गया है क्यो ना हम दूद भी कर ताज़ जम हो जाए फिर टिखली को पकड़ेंगे ठीक है बच्चो दूद का वक्त हो गया है देखो वो ही तिटली हमारी घर पर आ गई है पकड़े गई तिटली नीचे गिर पड़ी ऐसा क्यों हुआ दीटी वो तिटली हिल्डूर क्यों नहीं रही हर प्राणी को जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूत होती है मतमान में धमगुटने चे शायद वो मर गई है हमारा इरादा देखली को मानने का नहीं ता मतमान से पहा निकाल कर इसको नधी में बहाए अरे वो तो उड़ गई वो जिंदा थी पोस्टमेन नानी तुमारे चिट्थी आई है तुमारे नाना ने लिखी होगी वो कानपुर गए है तक तो नाना जी ने चिट्थी में मेरे बारे में भी कुछ लिखा होगा क्या लिखा है उनोने अबी पढती हूँ पहले चस्वां ढूणना पड़ेगा मैरे के दोनों द्राज में चस्वा नही है अल्मारी में भी वो नही है सकिया के नीचे भी वो नही है पता नहीं मैं चस्वां कहा लखकर भूल गई नानी मैंसल जानकी के पास इpt चस्वां है मैं वह मंग कर लाती हूँ मेरा इंतजार करो पता नहीं मेरे याददात को क्या हो गया है मैं चीजे रखकर भोल जाती हूँ लो मैं चिश्मा ले आई अब पुस्ट कट पड़ो या दूप का चिश्मा है इससे काम नहीं चलेगा मेरे घर में दूर्बीन रखी है उसे ले आऊ नहीं दूर्बीन से दूर की चीजे देखी जाती है मलाम मैं क्लियर विजन आप्टिकल कमपनी से आया हूँ क्या मैं अंदर आ सकता हूँ आईए को दिन पहले आप फ्रेम बदनने के लिए अपना चश्मा हमें दगाई थे मैं वह दने आया हूँ चश्मा आ गया अब चिट्टी पड़ो अब मैं भूल गई हूँ कि वह चिट्टी मैंने कहा रखी जपर जी आप उधास क्यों बैठे है मैं डूबरू गर से आया हूँ लंबी रेले अत्रा के बाद सोचा था घर में आराम करूँगा मगर यहाँ दर्वाजे पर ताला लगा है आंटी कहीं आसपास गई होगी आकर दर्वाजे खुल दींगी पता नहीं वह कब तक लोटेगी मैं मिसस कुलकर्णी के घर जाकर देखती हूँ कहीं वह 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 तो नहीं बैटी अगर मेरी पत्नी वह न मिली तो तो मैं ब्लॉक में सारे घरों में देखूंगी आप इंतजार करो मैं आंटी को टून कर लाती हूँ मिसस कुलकर्णी क्या मिसस जटपट आप क्या है नहीं पिंकी मुझे आगी जाना चाहिए मिसस धींगरा क्या आपने मिसस जटपट को देखा है एक सबता से मैं उससे नहीं मिली मिसस जटजी rightly या मिसस जटपट आप के साथ बैटी है नहीं पिंकी सारा अलियाँ का छान माना मगर मिसस जटपट नहीं मिली चटपट जी आपकी पत्नी कहीं नहीं मिली अंदर जाने के लिए कोई दूसरा तरकीब लडानी पड़ेगी अंकल इधर आईए आपके घर की पीछे की खिड़की खुली है आप पीछे की खिड़की से ही घर में प्रवेश कर सकते हैं धन्यवाद विंकी अरे आप मेरे पती देव मैंने समझा कि कोई चोर है जो पीछे की किड़की से घर में खुशाया है मैं दो पहर की नीन सोना चाहती थी घर घर जाकर समान बेटने वाले सेल्समेन मुझे डिस्टरब न करें इसलिए मैं बाहर से ताला लगा कर पीछे के दर्वाज़े से अंदर आ गई ताला लगा देखकर कोई सेल्समेन दर्वाजा नहीं खटखटाएगा कुकुट रुको सद्यानाश मोबिल आयल में लद्बत हो गई हस रही हो शैतान कहीं की रुको ज्यादा तेज न दोड़ो मोबिल आयल से फिसल जाओगी चेट बच्ची नमस्ते क्या आप मेरी कुकुट से दोस्ती करेंगे ना बाबा गिलहरी से देल टपक रहा है पिंकी इससे मुझसे दूर रखो अगर इसने मुझे छूलिया तो मेरे कपड़ों पर दाग पड़ जाएगा इससे पहले की गलहरी मेरे करीब आए मुझे 90 लेवल हो जाना चाहिए देखा कोई तुम्हें पास नहीं आने देना चाहता पिंकी तुम आ गई तो मुदास क्यों हो दादा जी हर कोई मेरी को कुछ से नफरत करता है उसे अपने आस पास नहीं आने देता मेरे दोस्त पशुबंदू जानवरों से प्यार करते है ये तुम्हारी गिलहरी को अपनी गोध में बिठाएंगे अंकल क्या सच मुझे आप मेरी गिलहरी को गोध में बिठाएंगे क्यों नहीं, मैं हर रोज अपने पालतु, कुत्ते और बिल्ली को गोद पे बिठाकर दूद पिला पाओ तो आप तो खीक है, अंकर तुम से दोस्ती करना चाहते तेल से लगपन्द गिलहरी ने मेरे कपड़े खराब कर दिये विसमर्दास, आज से हमारी दोस्ती खतम, अब मैं कभी तुम्हारे घर नहीं आऊँगा बेटी, हम काम से बाद जा रहे हैं कब लोटोगे मम्मी? देर से, बेटी, पीछे से नहाना न भूलना आप बेफिक्र ब्राओ पापा बाई बाई पापा मम्मी जोट मैं आउने लगती हूँ, दर्वाजा ये टेलिफोन की गंटी बजूटी है अरे भाई, सबर करो, दर्वाजा खोलती हूँ आप कौन? चोर लेकिन मैंने सुना था कि चोर हमेशा पीछे के दर्वाजे से आती है मैंने तुम्हारे मम्मी पापा को जाते देख लिया था और जान गया कि तुम घर में अक्केली हूँ, इसलिए आगे के दर्वाजे से आया हूँ तेलिफोन की गंटी अगर फोन उठाया तो छुरा गोप दूँगा बताओ, रूपिया पैसा और जेवर कहा रखे है बताती हूँ, सोचने का मौका तो दो सारे जेवरात और नदी तीजोरी में रखे है तीजोरी की चावी मेरी फ्रॉक की जेव में है और फ्रॉक बातरूम में है फीकल बात रूम खोल कर मैं तुम्हारे फ्रॉक से तीजोरी की चावी निकालता हूँ अवल्दा डंडा पिसाथ बराचोर तीटी क्यों ना जम क्यारम बोट खेले पिंकी जब कोई पढ़ाय में व्यस्त हो तुम्हें अंदर जाकर उसे डिस्रब नहीं करना चाहिए मुझे कैसे पता चलता कि तुम पढ़ने में मश्गूल हो कमरे से कोई आवाद नहीं आ रही थी मैं जब टेबल याद करती हूँ तो सारे महले को पता चल जाता है मैं उचे स्वर में कह देती हूँ दो एकम दो दो दूनी च्यार तीन दूनी छे बस पस टेबल की बाद दूसरी है उची आवाज में किताब नहीं पढ़ी जाती क्यों पंडीची रामायन उची आवाज में पढ़ते हैं और भक सुनते हैं खामोश हो जाओ मुझे चुपचप पढ़ना पसंद है क्यों पापा जो बगबार पढ़ते हैं तो बीट में मम्मी से बाते भी करते हैं और चल दिपीते हैं उफ मैं किताब पढ़ने हूँ ना कि समाचार पत्र कान सी किताब भूगोल उसमें क्या लिखा रहते हैं प्रित्वी, पहार, नदी और मौसम के बारे में तीडी आंदी कब आती है जब पिंकी आती है तीडी कहां जा रही हो मैं आंदी से भाग कर जा रही हूँ मैं मिसिस रानाडे के घर जाती हूँ और शांती से पढ़ लूँगी मिसिस रानाडे के घर आ गया दर्वाजा खोल कर अंदर जाना चाहिए आज़्टाल से बच्चे छोट्टिया बनाने आए हैं इन्हें राक म्यूजिक पसंद है नीथी, पाफस की रोटाई वहाँ बूचाल आया हुआ है ओ, मेरे अखरोट पिंकी, तुम्हारी कुपकुट मेरे अखरोट खा गई मैं अरजाना वसुल करूँगा गोबलन, इह बात तुम्हारी पैस हमारे लॉन में घुसकर खास चर गई थी क्या तुमने अरजाना दिया था? किस बात का अरजाना, आज तो चरने के लिए होती है उसी तरह अखरोट खाने के लिए होती है कुपकुट ने खा लिया तो क्या हुआ? मैं उस गिलरी को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि वह चलने के काबिल नहीं रहेगी दूसरे दिन गिलरी को लुभाने के लिए पिंजरे में अखरोट रखता हूँ आहा, पकड़ी गई अब मैं जाकर पिंकी को देखता हूँ वह कैसे हर जाने के पैसे नहीं देती पीकु, क्या तुमने मेरी कुकुट को देखा है? नहीं पिंकी आँटी रहो, क्या आपने मेरी कुकुट को देखा है? नहीं लड़की मैं जानता हूँ तुमारे परेशानी का कारण गिलरी मेरे कपजे में है मेरे अखरोटो का मुल्य दस रुपए दो और कुकुट को ले जाओ अगर मैं पैसे न दुपता हूँ तो मैं गिलरी को बेज दूँगा मैं उसे खरिदने को तैयार हूँ यालो दस रुपए और गिलरी की खाल से अपने जूते बनवाँगा हूँ आओ, मैं तुम्हे वा गिलरी दूँ है, पिंजरा काले बंद पिंजरे से गिलरी गायब कैसे हो गई? अटो, मैं बताती हूँ पिंजरे में तल नहीं था गिलरी ने अपने तेज दातों से मीद की लगड़ी काटी यह निकल गई ककट, आओ चले नानी मा, लगता है आज तुम काम में व्यास्त हो? नहीं पिंकी, योहे कुछ पुरानी यादे ताजा हो गई है मैं अलमारी साप कर रही थी कि मुझे अपनी फोटों मिल गई, बस उसे देखने लगी चले दिखाना मैं भी देखू उसे नानी मा, ये तो तुमारी फोटों नहीं है, किसी दूसरी में लगी है तुमारे बाल तो सफेध है, और आखों पर मोटा चिश्मत जड़ा है या मेरी 40 साल पहले की फोटो है, तब मैं ऐसी ही थी तब तो तुम बड़ी सुन्दर होगी हब तो केवल यादे रह गई है, वे भी क्या दिन थे नानी मा फोटो में तुमारे साथ या कौन खड़ा है वर तुमारे नाना जी है, तब हमारी साधी की कुछी दिन हुए थे हम दोनों मेला देखने गए थे, वहीं पर याद फोटो खिचवाई थी तुमने नाना जी से कभी मुलाकात नहीं करवाई तब तुम पैदा नहीं हुई थी, जब वह इस दुनिया से चले गए तुम इस फोटो को फ्रेम क्यों नहीं करवा लेती इसे फ्रेम करवाने बाजार कौन ले जाएगा, मुझसे तो रास्ता तहीं नहीं होता फ्रेम करवाने इसे मैं ले जाओंगी मुझे डर है कि कहीं रास्ते में तुम इसे खो न दो या फोटो मेरे पास आखरी निसानी है, मेरे लिए या बहुत मुल्यवान है यकीन रखो, मैं इसे समाल कर ले जाओंगी और रहिम या फ्रेम वाले से सिफ मढवा लाओंगी ठीक है, या लो पैसे मैं आज एक अच्छा कम करने जा रही हूँ पिंकी, आज तो तुम्हेरे पास पैसे है परेड ग्राउंड पर सरकस लगी है, इन पैसों से दो टिकेट आ जाएंगे नहीं दीपू, या पैसे फोटो को फ्रेम करवाने के लिए है किसकी फोटो? देखकर पैचानो, किसका हो सकता है? मुझे तो या फोटो फिल्म स्टार रेखा का लगता है तो उसके साथ जो खड़ा है, वो राजिस ख़नना होना चुछी या फोटो मेरी नानी और नानाजी की है, लो, इसे इधर दो ओ, फोटो गिर गया कोई बात नहीं, मैं से उठा लेती हूँ ओ, हावा के जोके से उड़ गया नानी का फोटो, वो दूर उठता चला जा रहा है अगर वो खो गया, तो मुसीबत हो जाएगी नानी कहती थी, कि उस फोटो के साथ उनकी पुरानी यादे जुड़ी है वो फोटो, उसकी सबजी की टोकरी में जा गिरा है वो आदमी तो उस बंगले में घुजगिया वो आदमी लौट आया तुमारी सबजीों की टोकरी में मेरी नानी का फोटो था वो टोकरी तो मैं मिनिस्टर सहाब को भेट कर आया मुझे मिनिस्टर से मिलना है इस पेटी में चंदा डाल दो, तुम्हारा वाकाम भी करवा देंगे। नहीं, मिनिस्टर के पास जो सब्चियों की टोकरी गई है, उसमें मेरी नानी का फोटा है, मुझे वह लेना है। तो पहले करने ही पताया, जाओ अंदर। बच्चे, हमारे देश का भवस है, वह देश के भावी नेता है, 21 सताब जी की करणधार, इसलिए हमें अपनी सिख्षा पद्धती को बदलना होगा, इस स्कूल में ऐसा पाठी करम रखना होगा, जो अच्छा मिनिस्टर पैदा कर सके। कहो, कैसा लगा मेरा भासन? मैं आपका भाशन सुनने नहीं, सबजी की टोकरी देखने आई हूँ, वह तो रुसुया कीचन में ले गया, सबजी की टोकरी में फोटो फाल तो लगता है, इसे भटी में दाल दो, तो ताब तीज हो जाएगा, रुका, फोटो भटी में ना डालना, वह मेरी नानी क्या शुक्र है, फोटो बच गया, अब बिना देख के मुझे रहिम्या फ्रेम वाले के पास पोचना चाहिए, अगर बिना माउंट के फ्रेम कराओगे तो 10 रुपे, माउंट के साथ 15 रुपे, माउंट के साथ बना दो, ठीक है, कला कर ले जाना, क्या फोटो का फ्रेम अभी न पाता नहीं, यह रही मिया इतने करम मिजार क्यों है, रही मिया क्या तस्वीर त्यार हो गई है, अभी नहीं, अगर तुम छुप नहीं रहोगी तो यह तस्वीर कभी तयार नहीं होगी, लो तस्वीर तयार है, रही मिया तुम कितने अच्छी हो, पर यह तो मेरी नानी की तस्वीर नहीं है तुम जल्दी में डूसी तस्वीर उठा लो तो इसमें मेरा क्या कशूर पीशे इढ़र दो या रही तुमारी तस्वीर नानी मा मैं तस्वीर मरवाल आई ताट पिंकी इस दिवार पर तस्वीर कैसी रहेगी बहुत खुब शूरत अज संगीत का भ्यास किया जाए तुम्हारे संगीत को सुनकर रोना नहीं आएगा तो और क्या एगा लेकिन तुमारे साथियों में कम से कम तुमारी बगल में बैठा हुआ एक ऐसा है जिसे मेरा गनब पसंद आया देखो वह मुस्कुरा रहे है पकड़ी दास तू मुझे हमेशा चिड़ा कर भाग जाता है आज इस चड़ी से तेरा सफ ओर दूगी पिंकी तू मेरा कुछ नहीं बिगाशक्ती तेरी या हिम्मद छहर अभी मुझे दिखाती हूँ अरे अरे चड़ी तूट गई कोई बात नहीं मैं इस लाटी से तुम्हारा स्थे तोटती हूँ यह अभी मेरा कुछ नहीं बिगाश रकेगी है यह अभी तूट गई पकड़ी तास पता इसका रास क्या है अभी बताता हूँ मैंने पकड़ी के नीशे लोहे का हेलमेट पहना हुआ है मम्मी शॉपिंग करके लोट रही है जरूर कोई खाने की चीद लाई होगी वैसे तो वह मुझे देगी नहीं कोई दिक का मिलानी चाहिए यह चॉकलेट इस मेज पर रख दूँ और यह कस्टर्ड पाउडर इसे भी मेज पर रख देती हूँ अरे चॉकलेट कहा गए लगता है बिल्ली उन्हें उठा कर ले गई होगी टॉमी देखो चॉकलेट को बिल्ली ले गई है उसे ढूंदो अरे टॉमी मेरी वाफ छोट टॉमी अच्छा तो यह रही बिल्ली चिंपो आओ डेबल टिनिस खेले ठीक है लो समाल मेरी सर्विस मेरी गेल चिंपो थ्यार जाओ फिर से खेल शुरू होता है अरे पंदा अरे तेवाजी पर कौन है नमस्ते मैं मरोरंजन से भरपूर पत्रिकाएं बेच रहा हूं इनमें पराग लोटपोड लंडन वगेरा है चुकि आज मेरा जनम दिन है इसलिए सारी पत्रिकाओं पर पजास प्रसी सा दिसकाउंट दे रहा हूं अच्छा जरा मैं भी देखूं धर्मियोग 20 नौवंबर 1966 लोटपोड अंग 307 पराग मार्च 1974 मयापुरी अंग 180 मनोहर कहानिया अगस 1965 जो मुस्सी बता गई अंकल जी क्या मैं आपके मदद कर सकती हूं अगर तुम मेरी मदद करना चाहती हो तो यहां से चली जाओ यहां मदद का कौन सा तरीका है तुम जितनी देर याँ खड़ी रहोगी मेरा दिमाग चाटती रहोगी और मेरा काम रुका रहेगा लो मैं चुप-चप खड़ी रहती हूं फिर भी मुझे डर है कि कहीं तुम ठोकर मार कर रंग न गिरा दो या कोई नुकसान न कर दो लो मैं दूर उस कुरसी पर बेट जाती हूं ओ तुमने यहां क्या कर दिया क्यों इस कुरसी को मैंने अभी पेंट किया है उसका रंग गिला है ओ मेरी फिलाट अरी चम्पू उदास क्यों उस मकान में एक बुड़ा वैज्यानिक गैलीलियो रहता है वा दिन रात आस्मान में नए नए सितारों की खोज करता रहता है उसने प्रण कर रखा है कि जब तक नया सितारा न खोज लेगा खाना न खाएगा वा च्छे दिन से भूका है कहीं मरना जाए जाओ उससे को ये अपना टेलिस्कोप दूसरी खिर्की पर ले जाए सितारा जरूर मिलेगा गैलीलियो बाबा क्या आप अपने टेलिस्कोप उधर वाली खिर्की पर नहीं लगा सकते मिल गया एक बिलकुल जया सितारा अब मत चैंस रोटी खा सकता हूँ धन्यवाद पिंकी पिंकी में इसे दूर हो जाओ मेरी कोई चीट चुट जाएगी पापा आप बेफिकर रहो देखा तुमने मेरा चस्मा तोड़ दिया ना पापा मैं आपका नुकसान पूरे कर दूँगी कैसे ? आपको दूसरा चस्मा ला कर दूँगी मगर दूसरा चस्मा कहां से लाओगी ? बाजार से मगर बाजार से कैसे लाओगी ? पैसे देकर पैसे कहां से आएगे ? आप से अरे पिंकी कहां जा रही है इस चुए को कहीं छोडने जा रही हूं दूर छोड़कर आना ताकि अब फिर कहीं लौट करना आ जाए इंजिनियर साहब क्यों उदाज बैटे हैं मुझे इस तार को पाइप के इस सीरे में डाल कर उस सीरे से निकालना है यह काम मुझसे नहीं हो रहा यह तो बहुत असान है इस चुए की फूच पर रसी बांदीजिए लोग बांदिया अब मैं चुए को पाइप पर छोड़ देती हूं इंजिनियर साह अब दोड़ो चुहा पाइप को उस पार की तरफ फग जा रहा है हाँ हाँ चुहा बाहर आ गया और उसके साथ दा सबस्क्राइप है तुम नहीं जानती पिंकी अगर सुअजुआ अगबार ना मिले तो मुझे बड़ी बैचानी होती है लगता है मेरी तिंचरिया में कुछ खो गया जिस दिन अकबार ना मिले ठीक से खाना भी अजम नहीं होता दादा जी क्या अखबार और कहीं से नहीं म पिंकी बाजार तो दूर है पर तु अकबार लेकर इतनी जन्दी के से आ गई रद्धी वाला पास ही मिल गया था क्या दो महीने पुराना अकबार रोखो आप रोखो क्यों न हम इस लड़की से बकरी हतिया लें खयाल अच्छा है बकरी कम से कम पांसो रुपें बिकेगी देखो तुम्हारी लिए किताब लाए है इसमें परियों की मरंजक कहानिया है परियों की कहानिया वाँ यह रहा बकरी पकड़ना वाँ इसमें सो जचमुच बड़ी मरंजक कहानिया है तरकी काम्याब रही जब तक कहानिया पड़ती है बकरी लेकर 921 हो जाओ मेरे बकरी लेकर कहा जा रहे हो पिंकी को मैंने इसे घांच सराने के लिए दिया था ओह मेरा यकीमती फूलदान अगर पिंकी हा गई तो वह इसे गिरा कर थोड़ देगी इसको कहां रखा जाए कि जहां पिंकी का हाथ न पहुचे हाँ इस अलमारी के उपर इसको रख दिया जाए इस अलमारी के उपर तक पहुचने के लिए तो मुझे स्टूल की जरूरत पड़ेगी यहां तक पिंकी का हाथ नहीं पहुचेगा और फूलदान तूटने से बच जाएगा दादाजी पिंकी तुमने मेरा फूलदान दोड़ दिया कमाल है मैं तो खर के अंदर ही नहीं खुशी